Hello everyone and welcome to my channel judgements in criminal law. मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अमित कश्यप। फ्रेंड्स, आपने पिछले कुछ वीडियो से मैं चर्चा कर रहा हूं RERA के संबंध में और इस क्रम में आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि carpetarea क्या होता है, built up area क्या होता है और सुपर built up area क्या होता है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना ना भूलें and if you are new on my channel then don't forget to subscribe my channel and press the bell icon to get all the latest notifications of my new videos. So let's start this video. Friends, किसी भी प्लॉट या खाली एरिया को मापना आसान होता है, लेकिन flat और apartment के संबंध में यह नहीं कहा जा सकता है क्योंकि यह एक कॉम्प्लेक्स मैटर है और आम लोगों को इसे समझना बहुत ही मुश्किल होता है और इसी का फायदा रियल एस्टेट डेवलपर्स या फिर builders उठाते हैं। रियल एस्टेट डेवलपर्स या builders flat बुक करते समय जो भी एरिया आपको बताते हैं, एक्चुअल में जब आपको वह flat हैंड ओवर होता है तो उस बताए गए एरिया से लगभग 20 से 30% एरिया उस flat का कम होता है। जी हाँ, मैं फिर रिपीट कर दूं कि लगभग 20 से 30% वह एरिया कम होता है और कंज्यूमर जो है वह ठगा सा महसूस करता है। लेकिन builders के खिलाफ या फिर रियल एस्टेट डेवलपर्स के खिलाफ कोई कार्रवाई आप इसलिए नहीं कर सकते हैं क्योंकि builders जो हैं वह कंज्यूमर को जानकारी के अभाव में built up area और सुपर built up area के जाल में फंसा देते हैं और इस कारण से जो एरिया एक्चुअल में कंज्यूमर को मिलता है वह काफी कम होता है इन कंपैरिजन टू जो कि एग्रीमेंट में लिखा हुआ होता है। अगर आप कोई flat खरीदने जा रहे हैं या भविष्य में कोई flat खरीदने की सोच रहे हैं या कभी भी जब आप flat खरीदने की सोचें तो आपको तीन बातों की जानकारी होना बहुत ही जरूरी है। पहला, carpetarea क्या होता है, दूसरा built up area क्या होता है और तीसरा सुपर built up area क्या होता है। इन तीन चीजों की जानकारी अगर आपको होगी तो builders या रियल एस्टेट डेवलपर्स जो हैं वह आपको किसी भी प्रकार से ठग नहीं पाएंगे और जो भी एग्रीमेंट होगा उस मुताबिक आपको आपका स्पेस जो है वो मिल जाएगा। तो अब जानते हैं कि carpetarea, built up area और सुपर built up area क्या होता है। तो carpetarea का साधारण सा मतलब यह हो गया कि कोई भी ऐसा स्पेस जहां पे कारपेट बिछाया जा सके, यानी कि अगर कोई रूम है उसकी चार दीवारी है तो चार दीवारी के अंदर का जो स्पेस होता है जहां पर कारपेट बिछाया जा सकता है उसे carpetarea कहा जा सकता है। इसे ऐसे भी कहा जा सकता है कि flat का वो स्पेस जो एक्चुअली में आपके यूज में आए। carpetarea के तहत flat की जो दीवारें होती हैं और उसकी जो मोटाई होती है वह उस एरिया में नहीं मापा जाता है।
इसके अलावा अगर आपके flat में कोई बैल्कनी है या फिर ओपन टेरेस है तो वह भी carpet area के अंतर्गत नहीं आता है। अब carpet area क्या-क्या कवर करता है? तो carpet area कवर करता है bedroom, dining room, dressing room, kitchen, study, store, कोई और कमरा, बाथरूम, घर के भीतर बालकनी और घर के भीतर की सीढ़ियां। घर के भीतर की बालकनी और सीढ़ियों से तात्पर्य यह है कि अगर कोई ड्यूप्लेक्स flat है और उस flat के अंतर्गत किसी भी तरह के घर के अंदर बालकनी बनी हुई है या फिर सीढ़ियां बनी हुई हैं तो वह भी carpet area के अंतर्गत आएंगी। अब सवाल है कि carpet area क्या कवर नहीं करता है? तो carpet area कवर नहीं करता है बाहरी या अंदरूनी दीवारें, कॉमन एरिया और टेरेस यानी कि छत। अब आपके लिए समझने वाली बात यह है कि rera कानून के अंतर्गत जब भी बिल्डर आपको आपके flat का एरिया बताएंगे तो अब यह कंपलसरी है कि वह आपको एरिया जो है वह carpet area के अनुसार बताएंगे और रेट भी carpet area के अनुसार फिक्स किया जाएगा। और rera के अंतर्गत ही क्यों, अगर आप किसी छोटे प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट कर रहे हैं, flat ले रहे हैं, अगर वह rera के अंतर्गत नहीं भी आ रहा है तो भी आपको carpet area की जानकारी होनी बहुत ही जरूरी है और वहां भी carpet area के हिसाब से आप बिल्डर से मोल भाव कर सकते हैं। या फिर कम से कम अगर carpet area के आपको जानकारी होगी तो बाद में जब flat आपको डिलीवर किया जाएगा तो एटलीस्ट उस समय आपको निराशा नहीं होगी और आपको यह जानकारी होगी कि आपके पास कितना स्पेस है जो एक्चुअली में आप यूज कर सकते हैं। इसके बाद आता है बिल्डअप एरिया। अब बिल्डअप एरिया क्या होता है? बिल्डअप एरिया जो भी carpet area है flat का, वो एरिया प्लस दीवालें जो होती हैं वो दीवालें, उसकी मोटाई, इसके अलावा बैल्कनी या फिर जो भी ओपन टेरेस है उन सारे एरिया को जोड़कर बिल्डअप एरिया मापा जाता है। Carpet area और बिल्डअप एरिया में अंतर यही है कि carpet area में जो स्पेस होता है उस स्पेस के अलावा बिल्डअप एरिया में दीवालों की मोटाई भी जोड़ ली जाती है। इसके अलावा carpet area में बालकनी जो है उसे नहीं जोड़ा जाता है, उसे नहीं मापा जाता है। बिल्टअप एरिया में वह बालकनी भी मापा जाता है और जो ओपन टेरेस होता है उसे भी उस माप में लिया जाता है। अब बिल्डअप एरिया क्या-क्या कवर करता है, तो बिल्डअप एरिया के अंतर्गत carpet area, बाहरी और अंदरूनी दीवारें, इलेक्ट्रिसिटी, पानी की सप्लाई वाली जगह, यह सारे बिल्डअप एरिया के अंतर्गत आएंगे।
अब बिल्डअप एरिया और carpetarea के बीच का जो अंतर है, सारा खेल लगभग लगभग builders जो है यहीं पर खेल जाते हैं, क्योंकि हमें और आपको इस पूरे खेल की जानकारी होती नहीं है। अब आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि हमारे देश में जहां भी apartments और flat बनते हैं, उन फ्लैट्स और अपार्टमेंट के built up एरिया और carpetarea में लगभग 20 से 30% का फर्क होता है। जी हां, आपने सही सुना, लगभग 20 से 30% का फर्क होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर एक flat का माप है 1000 स्क्वायर फीट, तो आप मानकर चलें कि जब आपको उसका carpetarea मिलेगा, वह स्पेस जो एक्चुअल में आपको यूज में आएगा वह होगा 700 स्क्वायर फीट से 800 स्क्वायर फीट, यानी कि 20 से 30% का अंतर होता है built up एरिया और carpetarea में। और यहीं पर सारा खेल जो है वह बिल्डर खेल जाते हैं। जब भी flat से रिलेटेड आप एग्रीमेंट बनवाते हैं तो बहुत बार ऐसा होता है कि builders जो है वह built up एरिया पर आपके एग्रीमेंट को बना देते हैं। जैसे कि एग्रीमेंट में अगर यह तय हो गया कि आपका flat जो है वह 1000 स्क्वायर फीट का होगा, तो आप यह मान के चलिए कि जब आपको वह flat डिलीवर किया जाएगा उस समय जो उसका carpetarea होगा, यानी कि जो यूजेबल एरिया होगा, वो मात्र 700 से 800 स्क्वायर फीट होगा। और आप न सिर्फ ठगा हुआ महसूस करेंगे बल्कि आप कोई कानूनी कार्रवाई भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जो built up एरिया उस बिल्डर ने वादा किया है वह built up एरिया तो आपको मिला ही मिला है। अब दिक्कत यहाँ पर यह है कि आपको जानकारी के अभाव के कारण जो एग्रीमेंट बनवाया गया था वह built up एरिया पे बनाया गया था और आपको इस बात की जानकारी नहीं थी कि जब carpetarea आपको मिलेगा, यानी कि वह एरिया जो आप यूज कर पाएंगे वो लगभग 20 से 30% कम होगा। तो सारा खेल जो है वह यहीं पर होता है। बहरहाल जो तीसरा टर्म है वह है सुपर built up एरिया। अब सुपर built up एरिया क्या होता है? तो जो भी carpetarea होता है वह carpetarea plus built up area, जो भी built up एरिया है प्लस जितने भी कॉमन स्पेस हैं, जैसे कि जो कॉरिडोर है, लिफ्ट है, सीढ़ियां हैं जो कि कॉमन यूज के लिए बनाई गई हैं, उन सारे एरिया को built up एरिया से जोड़ दिया जाता है और इसे सुपर built up एरिया कहते हैं। इसके अलावा बहुत सारे apartments में कोई कॉमन रूम है, कोई क्लब हाउस है, स्विमिंग पूल है, गार्डन है या फिर खेलने कूदने की कोई जगह है, इन सारे जगहों को भी built up एरिया के साथ जोड़ दिया जाता है and then it is called super buildup area. अब सुपर built up एरिया क्या क्या कवर करता है? तो सुपर built up एरिया के तहत आते हैं flat का built up area, club house, लिफ्ट, सीढ़ियां, लॉबी, स्विमिंग पूल, जिम या कोई भी अन्य सार्वजनिक सुविधाएं, इन सबों को मिलाकर बनता है सुपर बिल्डअप एरिया। तो अब आपने जाना कि कार्पेट एरिया क्या होता है, बिल्डअप एरिया क्या होता है और सुपर बिल्डअप एरिया क्या होता है। तो इस जानकारी के साथ अगर आप फ्लैट खरीदने जाएंगे तो मुमकिन है कि कम से कम एरिया के संबंध में आप किसी भी प्रकार से बिल्डर के हाथों ठगे नहीं जाएंगे। अगले वीडियो में भी carpet area, buildup area और सुपर बिल्डअप एरिया की चर्चा जारी रहेगी। आशा करता हूं आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.